हेलो गाईज, वेलकॉम तो माई चैनल, एक कोस्टिन ले रहे हैं, कन्वर्ट इच अफ दा फॉलाविंग एज ए मिक्स्ट फ्रेक्शन, निमलिखित डेसिमल नंबर्स को मिक्स्ट फ्रेक्शन में चेंज करना है, इस तरह से हम इसे चेंज करेंगा, यह इसे फ्रेक्शन में चेंज करेंगा, जब पॉइंट के बाद वन डिजिट हो, तो डेनिमिटर में टैन अंकीत करेंगे, और पॉइंट हट जाएगा, यह 64 हो जाएगा, अब यह कट जाएगा, यह 2 से काट देना है, यह 5 हो जाएगा, और यह हो जाएगा 32, 32 by 5, अब इसे मिक्स फ्रेक्शन में चेंज करने के लिए, 5 से 32 को डिवाइट कर देना है, डिवाइट करेंगा है, तो 6, 2 by 5, अंसर प्राप्थ होगा, इस तरह से यह मिक्स फ्रेक्शन में चेंज हो गया, दूसरा ले रहे हाँ, 16.5, यह पॉइंट हट जाएगा, 165 हो जाएगा, by 10, चुकि पॉइंट के बाद 1 डिजित है, तो 10 हो गया, अब यह 5 से कट जाएगा, 5 2 जाट 10 हो गया, और यह हो जाएगा, 33 टाइम से 165 कट जाएगा, 33 by 2, अब इससे मिक्स फ्रेक्शन में चेंज करने के लिए, 2 से, को डिवाइड कर देंगा डिवाइड करेंगा है तो हो जाएगा 16 1 by 2 ये भी पिस फेक्शन में चैंज हो गया अगला कोशन ले रहे है हां 8.36 ये भी पॉइंट हट जाएगा 836 हो जाएगा by 100 हो जाएगा अब इसे हम होर से काटेंगा 4 से काटेंगा तो ये हो जाएगा 25 और ये हो जाएगा 209 209 by 25 अब इसे मिक्स फेक्शन में चैंज कर देंगा 25 से 209 को डिवाइड कर देंगा तो हो जाएगा 899 by 25 अगला कोशन ले रहे हैं 4.275 ये भी पॉइंट हट जाएगा यहां 3 डिजिट है पॉइंट के बाद तो हो जाएगा 1000 अब ये 25 से कट जाएगा ये 40 टाइम से कटेगा और ये 171 टाइम में कटेगा 171 by 40 अब इसे भी मिक्स फेक्शन में चेंज कर देंगा 4 11 by 40 ये भी चेल हो गया लास्ट कोशन ले रहे हैं 25.06 पॉइंट हट जाएगा by 100 हो जाएगा चुकि पॉइंट के बाद दो डिजिट है ये 2 से कट जाएगा दोनों नंबर ये 50 हो जाएगा और ये 1253 अंती में इसे भी मिक्स फेक्शन में चेंज कर देंगा 25 3 by 50 ये अंसर प्राथ होगा इस तरह से हमने decimal numbers को mix fraction में चेंज किया उम्मिद करते हैं कि ये वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा अगर ये वीडियो आप लोग को पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को like करें और मेरे चैनल को subscribe कर लें Thanks for watching